मैं doctor Supriya Puranik, test tube baby consultant and practising obstetric and gynaecology since last twenty years. बारिश का सीज़न सबके लिए बहुत खुशियाँ देता है। बारिश यानी कि हम प्याज के पकोड़े, गरम-गरम चाय, कभी गोल गप्पे, कभी भेल खाने का मन होता है। लेकिन बारिश के सीज़न में गर्भवती माताओं ने अपना ज़्यादा ख्याल रखना है, क्योंकि बारिश का मौसम बहुत सारी बीमारियों को आमंत्रित करता है और गर्भवती महिलाओं में प्रतिकार शक्ति थोड़ी सी कम हो जाती है। इसीलिए बारिश के सीज़न में जो इन्फेक्शन, संक्रमण होते हैं वो आम लोगों की कंपैरिजन से प्रेगनेंसी में ज़्यादा दिखाई देते हैं। तो इस वीडियो में हम जानने वाले हैं प्रेगनेंसी के दौरान हमें कौन-कौन सी इन्फेक्शन, कौन-कौन से संक्रमण होने के चांसेस ज़्यादा रहते हैं और हमें इन सब से बचने के लिए क्या सावधानी बरतनी चाहिए। तो पहले हम देखेंगे सांसों से फैलने वाली बीमारियों के बारे में। बारिश में देखा जाए तो वायरल इन्फेक्शन ज़्यादा रहते हैं, स्वाइन फ्लू होता है, फ्लू जैसी बीमारियां होती है। बारिश के दिनों में हवा में थोड़ी सी नमी रहती है, सूरज की किरणें भी बहुत कम आती है, इसकी वजह से ये सारी जर्म्स हवा में जल्दी ग्रो हो जाते हैं और हमारी गर्भवती महिलाएं ये सारी संक्रमण का शिकार हो जाती है। तो इससे बचने के लिए हमें थोड़ी सावधानी बरतनी है। जब हम क्राउडेड प्लेसेस में जाते हैं तो हमें मास्क का इस्तेमाल करना है। हो सके तो हमें क्राउडेड प्लेस में जाना ही नहीं है। और हमें ये भी ध्यान रखना है जो कहीं सांस के बीमारी से बीमार हो, खांसता हो, छींकता हो तो उनके नज़दीक नहीं जाना है। हर साल में स्वाइन फ्लू की फ्लू की स्ट्रेंथ चेंज हो जाती है, इसीलिए हर साल स्वाइन फ्लू के लिए, फ्लू के लिए नया स्ट्रेंथ का इंजेक्शन बनता है। हमें ये देखना है कि प्रेगनेंसी में बारिश शुरू हो जाने के बाद जो कुछ नया स्ट्रेंथ का वैक्सीन अवेलेबल है वो हमें लगवाना है, ताकि हम और हमारे शिशु इससे बच सकते हैं, क्योंकि प्रेगनेंसी में स्वाइन फ्लू होना कभी-कभी जानलेवा भी हो सकता है। तो आइए हम जानेंगे अभी मच्छर से फैलने वाली बीमारियों के बारे में। मच्छर के कटने से मलेरिया हो जाता है, डेंगू हो जाता है, चिकनगुनिया हो जाता है, जीका वायरस इन्फेक्शन हो जाता है और ये हमारे लिए और हमारे होने वाले शिशु के लिए बहुत बड़ी परेशानी पैदा कर देता है। हम सबको मालूम है कि मच्छर की पैदाइश स्टैग्नेंट वाटर में मिल होती है। हम्म, तो हमें ये देखना है कि हमारे घर के आसपास हम जहाँ काम करते हैं वहाँ स्टैग्नेंट वाटर नहीं हो। और ये भी देखा गया है कि गर्भवती महिलाओं को ये मच्छर आम आदमी से दो गुना ज़्यादा काटते हैं। और इसका रीज़न ये भी हो सकता है कि प्रेग्नेंट लेडीज़ की ब्रीदिंग में ज़्यादा कार्बन डाइऑक्साइड रहता है और वो प्रेग्नेंट लेडीज़ थोड़े आम आदमियों से वार्म रहते हैं, तो मच्छर ज़्यादा उनको काटते हैं। तो प्रेगनेंसी में हमें ये ध्यान रखना है कि हमें मच्छर से काटने से बचना है। हमें लंबे स्लीव्स के कपड़े पहनने हैं, हमें सॉक्स पहनने हैं और हमें ये देखना है कि मच्छर वो जगह ज़्यादा रहेंगे तो मॉस्किटो रिपेलेंट का इस्तेमाल करना है। लेकिन हम ये भी सोचते हैं कि ये मॉस्किटो रिपेलेंट जो फ्यूम्स रहती है, नहीं तो स्प्रे रहते हैं, ये प्रेगनेंसी में सेफ होते हैं क्या? लेकिन ये जो मॉस्किटो रिपेलेंट रहते हैं, जो स्प्रेज रहते हैं, कॉइल्स रहती है, जो फ्यूम्स रहते हैं, वो प्रेगनेंसी में बिल्कुल सेफ रहते हैं। रात में सोते वक्त आपको मॉस्किटो नेट का भी इस्तेमाल करना है। हाँ, तो आमतौर पे ये देखा गया है दिन में काटने वाले मच्छर ये बीमारियां फैलाते हैं, तो दिन में हमें ये मच्छरों को काटने से दूर रहना है, क्योंकि जब डेंगू प्रेगनेंसी में होता है हमारे प्लेटलेट काउंट गिर जाते हैं, हमारी ब्लीडिंग टेंडेंसी बढ़ जाती है और डिलीवरी के दौरान डेंगू हो गया तो ये जानलेवा हो सकता है। जैसे कि गए साल जीका वायरसेस का आउटब्रेक हो गया था, तो इसमें ये देखा गया था कि उसमें प्रभावित होने वाली महिलाओं के बेबीज में माइक्रोकेफेली मीन्स ब्रेन की डेवलपमेंट नहीं अच्छी हुई थी और बेबी की नर्वस सिस्टम अच्छी डेवलप नहीं हुई थी। तो आइए हम जानेंगे खान पान की वजह से, दूषित पानी की वजह से फैलने वाली बीमारियां मानसून में कैसी होती हैं। बारिश में ये देखा गया है कि नदियों का पानी दूषित हो जाता है, कभी-कभी हमारा पीने का पानी भी दूषित हो जाता है और ये दूषित पानी की वजह से हमें कॉलरा हो जाता है, टाइफॉइड हो जाता है, गैस्ट्रो हो जाता है और प्रेगनेंसी में इन सारी बीमारियों की वजह से हमें भी नुकसान हो जाता है और हमारे होने वाले शिशु को भी हो जाता है, क्योंकि हमें बुखार हो जाता है, उल्टियाँ हो जाती है, बहुत सारा वीकनेस आ जाता है और इससे हमें डिहाइड्रेशन हो जाता है। तो इससे बचने के लिए हमें दूषित पानी से दूर रहना है। ये दूषित पानी से बचने के लिए हमें क्या करना है? हमारा जो टैप वाटर घर में आता है, भले हम आरओ करते हैं, फिल्टर करते हैं, लेकिन ख़ास तौर पे प्रेगनेंसी में हमें इन चीज़ों पे भरोसा नहीं करना है। हमें पीने वाला पानी अच्छी तरह से उबाल के लेना चाहिए और फिर ठंडा करना चाहिए ताकि उसमें जो जर्म्स रहते हैं वो मर जाएं। हम जब फल खाते हैं, सब्जियां खाती है, तो हमें ये ध्यान रखना है कि वो अच्छी तरह से हमें धो के लेना है। हम उसे गर्म पानी से भी धो सकते हैं और अच्छे साफ सुथरे कपड़े से उसको ड्राई करना है। जब हम फल खाते हैं तो उसको ज़्यादा देर कट के नहीं रखना है। जब हमें खाना है तो हमें फ्रेशली कट फ्रूट्स ही खाने हैं। और ऐसा भी मिथ प्रेगनेंसी में है कि आपको पालक नहीं खाना है, आपको स्प्राउट यानी कि अंकुरित धान्य नहीं खाना है, आपको दही नहीं लेना है, आपको बारिश के मौसम में फिश नहीं खाना है। लेकिन ये सरासर झूठ है। बारिश के मौसम में हम स्पिनच यानी पालक खा सकते हैं, लेकिन हमें ये केयर करनी है कि वो अच्छी तरह से धो के हमें खाना है, गर्म पानी से धो के हमें खाना है। हम स्प्राउट्स भी कर सकते हैं, लेकिन बाहर के स्प्राउट्स नहीं लेना है, हमें घर में स्प्राउट्स करने हैं और वो स्प्राउट्स ज़्यादा देर बाहर नहीं रखने हैं, क्योंकि ज़्यादा देर बाहर रखने से उनमें फंगल इन्फेक्शन हो जाता है। इसीलिए आपको फ्रेशली प्रिपेयर्ड स्प्राउट्स ही अच्छी तरह से धो के, गर्म पानी से धो के ही खाने हैं। कर्ड्स के बारे में देखा जाए, दही के बारे में देखा जाए तो वो खाने से हमें सर्दी खांसी होती है, ऐसा मानना होता है, लेकिन ये भी सरासर झूठ है। जो सर्दी खांसी हमें होती है वो हमें वायरसेस से होती है, कर्ड खाने से बिल्कुल नहीं होती। तो आइए देखेंगे हम नॉनवेज के बारे में। और जो फिश के बारे में, नॉनवेज के बारे में कहा जाता है कि हमें वो परहेज रखना है, इसकी बिल्कुल ज़रूरत नहीं है। लेकिन ये बनाने वक्त या पकाने वक्त हमें ये ध्यान देना है कि वो अच्छी तरह से साफ करके हमें लेना है और अच्छी तरह से पका के हमें खाना है। आध आधा पका खाने से बीमारियां हो सकती हैं। खाने के वक्त हमें ये ध्यान रखना है कि हम अच्छी तरह से हाथ धो के, सैनिटाइजर से हाथ धो के हमें खाना खाना है। और पकाने के वक्त भी हमें ये ध्यान रखना है कि अच्छे धोए हुए बर्तनों में ही हमें पकाना है और पकाने के वक्त भी हमें क्लीनलीनेस रखना है। बारिश में बहुत जगह बाढ़ वाली स्थिति निर्माण हो जाती है और ये बाढ़ में बहुत जगह पानी आ जाता है, पानी भर जाता है। तो बाढ़ के वक्त प्रेग्नेंट महिलाओं ने ज़्यादा सावधानी बरतनी है। बाढ़ के वक्त बाढ़ के पानी में प्रेग्नेंट महिलाओं ने बिल्कुल जाना नहीं है, क्योंकि बाढ़ के वक्त जो पानी गंदा हो जाता है और वो गंदा पानी हमारे कभी कट वुंड्स पे, शरीर पे लगने से हमें लेप्टोस्पायरोसिस का डेंजर रहता है और ये लेप्टोस्पायरोसिस हमारे लिए भी जानलेवा हो सकता है और हमारे बेबी के लिए भी खतरनाक हो सकता है। ये बाढ़ के पानी में जो लेप्टोस्पायरोसिस के जर्म्स रहते हैं, ये जर्म्स आते कहाँ से हैं? तो ये आते हैं इन्फेक्टेड डॉग्स, रैट्स, केटल, इनकी यूरिन बाढ़ के पानी में मिक्स हो जाती है और ये हमारे त्वचा को कंटामिनेट करती है और वहां से वो लेप्टोस्पायरोसिस आ जाता है। ये देखा गया है कि लेप्टोस्पायरोसिस से बचने के लिए बाढ़ के टाइम हमें डॉक्सीसाइक्लिन लेने के लिए सलाह देते हैं, लेकिन प्रेगनेंसी में हमें डॉक्सीसाइक्लिन नहीं लेना है। इसके बदले आप डॉक्टर से सलाह करें, डॉक्टर आपको डॉक्सीसाइक्लिन के बदले पेनिसिलिन लेने की सलाह देंगे। तो आइए हम देखेंगे बारिश के दौरान स्किन इन्फेक्शन से बचने के लिए हमें क्या सावधानी बरतनी है। ये बारिश के दिनों में हवा में जो मॉइस्चर रहती है, ह्यूमिडिटी रहती है, इससे हमें स्किन इन्फेक्शन होने के ज़्यादा चांसेस रहते हैं। बारिश के दिनों में ये भी देखा जाता है हमारे कपड़े अच्छी तरह से सूखते नहीं हैं, गीले रह जाते हैं और कभी-कभी हम ये गीले कपड़े का भी इस्तेमाल करते हैं, तो ये मॉइस्चर, गीलापन, इससे हमें फंगल इन्फेक्शन के चांसेस रहते हैं। तो बारिश के वक्त हम जब कपड़े पहनते हैं वो एकदम सूखे होने चाहिए। ज़्यादा डैम जगह रहने से भी वो कपड़ों में फंगल इन्फेक्शन जम जाता है, तो हो सके तो हमें वो अच्छी तरह से आयन करके लेने चाहिए। हो सके तो सिंथेटिक कपड़े नहीं पहनने हैं, एकदम लूज कॉटन के कपड़े पहनने हैं। हमारे जूतों में भी मॉइस्चर पकड़ता है तो हमारे पैर में फंगल इन्फेक्शन रहने के चांसेस बढ़ते हैं। हमारे जूते भी ब्रीथेबल रहने चाहिए, ड्राई रहने चाहिए, लेकिन ये भी ध्यान रखना है कि हमारे जू-, जूते नॉन स्लिपरी होने चाहिए, क्योंकि बारिश के वक्त गीले रास्तों में ज़मीन पे स्लिप होने के चांसेस रहते हैं। और एक महत्वपूर्ण सलाह मैं बारिश के मौसम में देना चाहती हूँ। इस मौसम में हमें बाहर का खाने की बहुत क्रेविंग होती है, तो हमें ये देखना है कि जो बाहर रोड साइड गोलगप्पे का स्टॉल रहेगा तो उ-, उसमें बिल्कुल नहीं खाना है। हम अपने घर में चाट बना के खा सकते हैं, क्योंकि बाहर का पानी हमारे सेहत के लिए बिल्कुल अच्छा नहीं है। So try to avoid road side food, उससे गैस्ट्रो होने के चांसेस बहुत ही ज़्यादा होते हैं। तो इस वीडियो में हमने जान लिया कि बारिश के दौरान हमें मच्छर से काटने वाली बीमारियां होती हैं, सांसों से फैलने वाली बीमारियां होती हैं, खान-पान से फैलने वाली बीमारियां होती है, स्किन इन्फेक्शन के चांसेस बढ़ जाते हैं और ये क्यों होते हैं और इससे बचने के लिए हमें क्या सावधानी बरतनी है। इसके बारे में आपके कोई प्रश्न रह गए तो हमें ज़रूर लिखिए और हमारी ये pregnancy related videos, infertility related videos ज़रूर देखते रहिए। धन्यवाद।